Hello dear students, welcome to ATP Star, the super learning platform. Guys, I hope you all are doing very well और neet 2022 के लिए आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ रहे होगे। बच्चों, जब आप molecular basis of inheritance chapter पढ़ते हो तो वहां पर डीएनए की मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके सामने आता होगा कि बताओ डीएनए के अंदर यदि इतने बेस पेयर हैं तो कितने हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे, या कितने फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड होंगे, या कितने ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड होंगे। और कई बार आपको दिक्कत आती होगी। तो आज हम इस वीडियो में यही सीखने वाले हैं कि कैसे कैलकुलेट कर सकते हो आप बॉन्ड्स को डीएनए की स्ट्रक्चर में, ठीक है। तो उसके लिए हम ट्रिक्स भी देखेंगे और ये भी देखेंगे कि आखिर किस तरीके से इसे कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले बच्चों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। यदि आप कोटा आकर के हमसे ATP STAR पे पढ़ना चाहते हो तो बच्चों आप ज्वाइन कर सकते हो हमारा EKALAVYA बैच। तो यहाँ पर EKALAVYA बैच जो है बच्चों वो स्टार्ट हो चुका है, इसके अंदर आप एनरोल कर सकते हो। बैच की डिटेल्स यदि जानना चाहते हो तो इस नंबर पे कॉल कर लो और डिस्क्रिप्शन में google form दिया है उसे आप ज़रूर से फिल कर लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं हम बच्चों, क्वेश्चन के थ्रू हम इस कंसेप्ट को आज सीखने वाले हैं। क्वेश्चन क्या है? Question is like calculate the number of hydrogen bond in a double stranded DNA if out of 200 nitrogenous bases 20% are cytosine, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है। अब क्या क्या क्वेश्चन में पता पड़ गया आपको, कितने बेस हैं, बेसेस कितने हैं, बेसेस तो हैं 200, कितने 200 बेसेस हैं। यदि बेस पेयर की फॉर्म में लिखना चाहता तो कितना लिखता, इसको लिखता मैं 100 बेस पेयर, ठीक है, ऐसे भी लिख सकता हूँ। चलो अगला डेटा क्या दिया हुआ है, अगला डेटा दिया हुआ है कि out of these 200 nitrogenous bases 20% are cytosine. क्या साइटोसिन का नंबर बता सकते हो आप कि कितने साइटोसिन है? 200 का 20% यानी number of, number of cytosine, number of cytosine जो है वो कितना हो जाएगा, 200 का 20% कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। यानी 40 क्या है, साइटोसिन। अब यदि आपको साइटोसिन पता पड़ गया कि 40 है तो क्या आप गुआनिन का नंबर बता सकते हो? क्योंकि हमेशा क्या होता है, हमेशा तो सी और जी का पेयर होता है ना। तो हमको पता है चरगाफ रूल से भी कि जितने साइटोसिन होंगे उतने ही क्या होंगे, गुआनिन होंगे। तो यहाँ पर हमें ये पता पड़ गया number of, number of guanine, number of guanine है वो कितना हो जाएगा, वो भी हो जाएगा 40। यानी 200 में से हमको पता पड़ गया कि 40 40 क्या है, साइटोसिन और गुआनिन, यानी कि total GC pair, total जीसी पेयर जो है या सीजी पेयर लिख दूं, एक ही बात है। तो ये पेयर कितने हो रहे हैं, ये पेयर हो रहे हैं 40, टोटल 40 पेयर्स, यानी कि सीजी मिला के कितने हो गए, सी और जी मिला करके तो हो जाएंगे 80, लेकिन सीजी पेयर की बात करूं तो कितने हो जाएंगे 40 पेयर्स। अब रेस्ट जो पेयर्स हैं वो पेयर किसके हैं, रेस्ट पेयर 80 पेयर होंगे, है कि नहीं। सीजी पेयर निकाल लिया, अब जो बचा वो सारा क्या है, 80 है, कहीं पे ए टी या फिर टी और ए ऐसे होगा। अब ये जी और सी जो है उसमें मैंने बीच में ट्रिपल बॉन्ड क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पर 3 हाइड्रोजन बॉन्ड है इसीलिए। तो रेस्ट क्या है, रेस्ट जो है वो है हमारे 80 पेयर, और ए और टी के बीच में 2 हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, तो 80 पेयर, कितने 80 पेयर होंगे, अब जितने बच गए टोटल कितने पेयर थे बताओ, चलो कैलकुलेट करके मुझे बताओ कि टोटल कितने पेयर थे। स्टार्टिंग में लिखा है हमने टोटल बेसेस तो 200 है, पेयर कितने 100 बेस पेयर है, कितने 100 बेस पेयर, यानी 40 बेस पेयर यदि सीजी के हैं तो 80 बेस पेयर कितने होंगे, ये होंगे रेस्ट 60 पेयर्स, कितने होंगे 60 पेयर्स होंगे, है कि नहीं। अब इसको कैलकुलेट कर लो, 40 मल्टीप्लाइड बाय कितना 3। अब यदि जीसी के बीच में कितने हाइड्रोजन बॉन्ड हैं ये निकालना है तो क्या करेंगे, 40 मल्टीप्लाइड बाय 3 यानी 120। 120 हाइड्रोजन बॉन्ड किसकी फॉर्म में है, सीजी पेयर की फॉर्म में। और 80 पेयर के फॉर्म में कितने हाइड्रोजन बॉन्ड है, मल्टीप्लाई करोगे 2 से, यानी 120 हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो 80 पेयर की फॉर्म में। Total number of hydrogen bond कितना हो जाएगा, टोटल कर लो 240 हाइड्रोजन बॉन्ड हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 240 हाइड्रोजन बॉन्ड हो जाएगा। यानी इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर हो जाएगा। तो कर पाओगे ऐसे क्वेश्चन, समझ में आया? यानी अब ये तो हमने देख लिया कि किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। अब शॉर्ट में यदि मैं बताऊं तो सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले आप कैलकुलेट कर लो कितने बेस पेयर्स हैं, कितने बेस पेयर्स हैं, और उन बेस पेयर्स में से कितने जीसी पेयर हैं वो फाइंड आउट कर लो, कितने एटी पेयर हैं वो फाइंड आउट कर लो। 80 पेयर को मल्टीप्लाई करो 2 से, जीसी पेयर को मल्टीप्लाई करो 3 से, और जो टोटल आ रहा है वही होगा total number of hydrogen bonds. तो इस टाइप से ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में सिर्फ इतना ही नहीं आता है, कई बार बच्चों ये क्वेश्चन जो है इसके अंदर आपको और भी कुछ चीजें पूछ सकते हैं। क्या पूछ सकते हैं कि number of number of N glycosidic bond, N glycosidic bond ये कितने हैं वो पूछ सकते हैं आपको, या फिर क्वेश्चन में पूछ सकते हैं number of number of phosphodiester bond, phosphodiester bond ये पूछ सकते हैं। अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे करोगे, तो सबसे पहले जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग आपको ये पता होना चाहिए कि कहां पर कौन सा बॉन्ड है, कितने बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। देखो जैसे हमने क्या किया, यहाँ पर हमने एक डायग्राम ले लिया। अब इस डायग्राम के अंदर आपको कितने बेस पेयर्स दिख रहे हैं, इस डायग्राम में आपको 4 बेस पेयर्स दिख रहे हैं। कितने बेस पेयर दिख रहे हैं, 4 बेस पेयर। टोटल बेसेस की बात करूं तो 8 बेसेस दिख रहे हैं। अब हर एक जो न्यूक्लियोटाइड है बच्चों, जैसे ये मान लो ये एक न्यूक्लियोटाइड मैंने यहां पर देखा, तो इस न्यूक्लियोटाइड के अंदर आप क्या देखोगे कि ये है ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, ये है क्या, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड जो है, एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड जो है वो किस किस के बीच में है, वो शुगर के बीच में, शुगर और नाइट्रोजिनस बेस के बीच में है, शुगर और नाइट्रोजिनस बेस के बीच में, यानी जितने भी न्यूक्लियोटाइड्स होंगे उतने ही क्या होंगे, उतने ही एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड होंगे। यानी एक बात आपको बहुत आसानी से पता पड़ गई, क्या पता पड़ गई कि जब भी आपको क्या पूछे number of N glycosidic bond, number of N glycosidic bond, तो आप क्या करोगे, बोल दोगे कि it is equal to number of nucleotides, number of nucleotides और number of bases in the DNA. तो यदि मैं पिछले क्वेश्चन में, जो पहले वाला क्वेश्चन था बच्चों, यही वाला क्वेश्चन, इसमें मैं आपको पूछता कि बताओ कितने टोटल एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड है, तो क्या आप निकाल लेते, आसानी से निकाल लेते कि 200 नाइट्रोजनस बेसेस हैं, मतलब 200 न्यूक्लियोटाइड्स हैं। तो कितने एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड हो जाएंगे इसके अंदर, इसके अंदर हो जाएंगे 200 ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। यदि मैं यहां पर पूछूं कि कितने ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड होंगे, क्योंकि आपको 8 न्यूक्लियोटाइड दिख रहे हैं या 4 बेस पेयर दिख रहे हैं, तो आप क्या बोलोगे, 8 एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड्स यहां पर प्रेजेंट है। बिल्कुल ऐसे ही। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम कि नंबर ऑफ फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड जो है वो कैसे कैलकुलेट करते हैं। अब निकालते हैं number of number of phosphodiester bond, phosphodiester bond कैसे निकालोगे आप? नंबर ऑफ फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड है कहां पर, देखो अब की बार मैं आपको दिखा रहा हूं इसमें फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स को। देखो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड कहां पर है इस डायग्राम के अंदर। फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड जो है बच्चों ये है, ये और ये क्या है, ये फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड ये है। तो ये फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड कितने हैं, देखो यहां पर one two three four, four nucleotide है, लेकिन ये 4 न्यूक्लियोटाइड लीनियर डीएनए है, सर्कुलर डीएनए तो नहीं है, तो लीनियर डीएनए तो इसमें क्या देख रहे हो कि ये वाला OH फ्री है, ये फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड नहीं बना रहा है। ऐसे ही 5 प्राइम पे भी फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड नहीं बन रहा है, यानी यहाँ पर इन दोनों के बीच में, इन दोनों प्लेसेस पे हम देख रहे हैं फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड नहीं बन रहा है। तो कहां पर बन रहा है, इनके बीच बीच में ही बन रहा है। कहां पर बन रहा है, इनके बीच बीच में ही बन रहा है। तो यहां पर 1 2 3 कितने बन रहे हैं, 3 फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड बन रहे हैं, यानी एक साइड में 3 फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड बन रहा है, यहाँ पर दूसरे साइड में 3 फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड बन रहा है। यानी यदि 4 पेयर न्यूक्लियोटाइड्स हैं तो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड कितना हो रहा है, हम देख रहे हैं 3 पेयर ही हो रहा है, ठीक है, यानी 1 पेयर कम हो गया। या फिर आप एक, एक स्ट्रैंड के अंदर देखोगे तो एक स्ट्रैंड के अंदर एक फॉस्फोडाइएस्टर कम है, दोनों स्ट्रैंड मिला करके क्या होगा, 2 फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड कम होगा। तो यहाँ पर नंबर ऑफ फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड जो है वो कितना बोलोगे, बताओ कितना बोलोगे, नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड माइनस 1 की 2, भाई number of nucleotide minus one या टू, टू हो जाएगा, एक इधर से कम हो रहा है, एक इधर से कम हो रहा है। तो यहां पर हम देख रहे हैं कि it is, it is equal to number of, number of nucleotide minus two, number of nucleotide minus two. क्यों? क्योंकि ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, यदि एक स्ट्रैंड में पूछता तो हम माइनस वन ही करते, समझ गए। तो यहां पर क्या हो जाएगा, अब प्रीवियस क्वेश्चन को देख रहे हैं हम, इसके अंदर कितने हैं, 200 न्यूक्लियोटाइड, 200 नाइट्रोजनस बेस मतलब 200 न्यूक्लियोटाइड, तो 200 न्यूक्लियोटाइड हैं तो नंबर ऑफ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कितना हो जाएगा, 200 माइनस टू, यानी 198 जो है वो क्या हो जाएंगे इसके अंदर, फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड हो जाएंगे। और सर्कुलर डीएनए होता तो, तो फिर तो नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड के इक्वल टू हो जाता, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं उन्हें आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको बॉन्ड्स वाला जो कंसेप्ट है बच्चों वो अच्छे समझ में आ गया होगा। यदि आपको अच्छा लगा तो ज़रूर से लाइक करें। All the best.